चलो आज अपन आज से शुरू करेंगे एक मोटिवेशन सेशन। और मोटिवेशनल सेशन इसलिए मैंने स्टार्ट किया आज कि आज क्या होगा, आज क्या हुआ है, ताज़ा ताज़ा NEET का एग्ज़ाम कंप्लीट हुआ है और हम तो NEET के मारे लोग, तो NEET से मारे हुए लोग और NEET में सक्सेसफुल लोग सबकी बातें करेंगे और जो सक्सेसफुल हुए हैं उनका सेलिब्रेट करेंगे और जो थोड़े से रह गए उनको थोड़ा सा क्या देंगे, कॉन्फिडेंस देंगे। क्योंकि ऐसा नहीं है कि जो जिनके नंबर आज कम आए हैं, जो NEET में आज अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाए, उसका रीज़न कुछ भी हो सकता है। उसका रीज़न कुछ भी कैसे, जैसे मैं बोल दूँ किसी के हेल्थ इश्यू हो, किसी के फैमिली में कुछ प्रॉब्लम हो, किसी ने जब सेंटर में पहुँचने की सेंटर पर पहुँचने की कोशिश करी तो कोई बीच में प्रॉब्लम हो गई, बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं कि अपन एग्ज़ाम में अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाए। देखो अब अपन को ऐसे लग रहा है कि यार मेरे इतने नंबर कम रह गए, इतने नंबर कम रह गए तो मेरा क्या होगा, ये क्या होगा, ऐसे बेटा बिल्कुल भी सोचने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? अपन को लग रहा है कि अपन फेल हो गए, ये फेल हो गए। देखो फेल होने जैसा टर्म अपनी ज़िंदगी में नहीं होना चाहिए। देखो मैं बताता हूँ, एक तो इंसान या तो या तो इंसान जीतता है और या फिर इंसान सीखता है। फेल होने जैसा टर्म बिल्कुल नहीं होता है। तो या तो इंसान क्या करता है, जीतता है या फिर सीखता है। अगर अपन गलती से जीत नहीं पाए तो अपन जो भी अपन ने जो भी अपन ने जो लड़ाई लड़ी है उस लड़ाई को लेके अपन ने क्या क्या सीखा और नेक्स्ट जो लड़ाई होगी, नेक्स्ट जो वॉर होगा, उसमें अपन क्या क्या इंप्रूवमेंट कर सकते हैं जिससे अपन को क्या मिले, सक्सेस मिले, जिससे अपन पास हो जाएं। फेल होने जैसा टर्म बिल्कुल नहीं होता है। इसके बाद में मैं आपसे बात करूंगा कि यार अभी दुख का मंजर है ज़िंदगी में कि अपन NEET में सेलेक्ट नहीं हो पाए, पूरी साल मेहनत करने के बावजूद हम इतने नंबर से रह गए, मेडिकल कॉलेज में नहीं पहुंच पाए, ये हो गया। वो तो देखो बात की बातें हैं और ऐसा होता भी है। और जिसने पूरी साल मेहनत करी ना तो उसको बुरा लगता है, ऑब्वियस सी बात है, इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है कि जिसका सिलेक्शन नहीं हुआ वो आराम से मज़े करेगा, ये नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं। बुरा लगता है कि एग्जाम में अपन परफॉर्म नहीं कर पाए पूरी साल मेहनत करने के बावजूद। तो मैं क्या बोलता हूँ, तो दुख का मंजर है तो अपन एक दोहे से स्टार्ट करते हैं कि सुख का साथी जगत में और दुख का नाही कोई, और दुख का साथी साइया दादू सतगुरु होए। तो दुख में जो साथ देता है, और दुख में मैं आपको बता देता हूँ कौन साथ देता है। दुख में बेटा आपके जो आपके जो क्लोज टीचर्स हैं, जो आपके गुरुजनगण हैं और आपके घर वाले, इसके अलावा सब मज़े लेने वाले हैं। इसके अलावा कौन है? सब मज़े लेने वाले। और सच में ऐसा ही है कि बाकी लोग आपके मज़े लेंगे। तो घर वालों का ध्यान रखें और घर वालों को और अपने प्यारे प्यारे टीचर्स को ध्यान में रखते हुए आप ज़िंदगी में कोई भी गलत काम नहीं करेंगे और हमेशा इस भाव के साथ में जिएंगे कि नहीं ज़िंदगी में कुछ करना है। क्योंकि यार अगर आपने डॉक्टर बनने का सपना लिया है और समाज में कुछ कर दिखाने का सपना लिया है तो आप इतने कमज़ोर नहीं हो सकते कि हर कैसे डिसीजन ले लेंगे, ठीक है। तो ऐसी कुछ बिल्कुल भी कुछ भी नहीं करना है। उसके बाद में मैं आपको एक स्टोरी सुनाता हूँ कि आपको इतना बड़ा ड्रीम लेके अगर आप चले हो और गलती गलती से कोई रुकावट आई है तो उससे लेके आपको अनर्गल बातें सोचने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मैं बताता हूँ क्या है। एक बार क्या हुआ था, एक गांव में बारिश नहीं हो रही थी बहुत दिनों से। एक गांव में बहुत दिनों से बारिश नहीं हो रही थी तो गांव वाले बहुत परेशान थे। किसान लोग फार्मिंग नहीं कर पा रहे थे, मतलब फसल पैदा नहीं हो रही थी, खाने के लिए अनाज नहीं था, लोग प्यासे मर रहे थे। और लोगों ने क्या किया, अब पुराने लोग पुराने कल्चर के हिसाब से कि इस भगवान को मनाए, इस भगवान को मनाए, सबकी पूजा अर्चना की, उसके बावजूद भी बारिश नहीं हो रही थी। गांव के सारे लोग परेशान थे, पढ़े लिखे ना पढ़े लिखे सभी लोग परेशान थे। तो किसी ने बताया कि यार जो पड़ोस वाला गांव है ना, उस गांव में एक साधु रहता है, एक साधु महात्मा रहता है। वो महात्मा क्या करता है, वो कुछ पूजा अर्चना करता है और उसके बाद में वो डांस करता है। और जैसे ही वो डांस स्टार्ट करता है वैसे ही क्या होने लग जाती है, बारिश होने लग जाती है। तो गांव वालों ने डिसाइड किया कि नहीं, उस महात्मा को बुलाया जाएगा। तो पढ़े लिखे लोगों को तो विश्वास नहीं हुआ कि ऐसा भी होता होगा, पर ये बोलते कि परेशान आत्माएं क्या कर सकती थी। तो उन सब ने मिलके उनको बुलाया और उनसे जाके रिक्वेस्ट करी, तो महात्मा जी राजी हो गए और महात्मा जी गांव में आ गए। अब महात्मा जी गांव में आए तो सभी ने जो भी पूजा अर्चना की जो सामग्री थी सब अवेलेबल कराई और पूजा अर्चना स्टार्ट करी। पूजा अर्चना स्टार्ट करी, एक घंटा हो गया, दो घंटा हो गया, एक दो घंटे बाद में पूजा अर्चना पूरी होने के बाद में बाबा जी ने, साधु महात्मा ने डांस करना स्टार्ट किया और डांस करना स्टार्ट किया। डांस करते हुए चार घंटे, पाँच घंटे, छः घंटे, इतना टाइम हो गया और बिल्कुल भी बारिश के कहीं से दूर दूर तक आसार नहीं। गांव वाले परेशान, बोला ये भी प्रयोग सफल नहीं रहा। तो फिर क्या किया, बाबा जी तो डांस करते रहे, महात्मा जी डांस करने से रुके नहीं और छः सात आठ दस घंटे पूरे हुए। वैसे ही चारों ओर से इतनी भयंकर बरस बारिश हुई, इतने बादल छाए और भयंकर बारिश हुई कि रुकने का नाम नहीं ले रही है। ऐसे केस में बाबा जी को जो पढ़े लिखे लोग थे उन्होंने जाके पूछा कि बाबा जी सच में ऐसा हुआ है, हमारी साइंस तो ये नहीं बोलती कि पूजा अर्चना करने से और डांस करने से बारिश होती है। तो बाबा जी ने बोला देखो आप पढ़े लिखे हो, मैं तो पढ़ा लिखा नहीं हूँ, फिर भी मैं आपको एक बात बता देता हूँ।
कि ज़िंदगी में अगर कोई ड्रीम आपने लिया है, कोई अगर आपने determination किया है कि मुझे ये काम करना है, तो आपको लोग हर कुछ ही बोलने वाले बहुत मिलेंगे और बहुत कुछ बोलने वाले बहुत कुछ लोग मिलेंगे और आपको सबकी सुननी थोड़ी है यार। मैंने जब यहाँ पे आपके गांव में प्रवेश लिया था तो मैं किस पर्पज़ से आया था? मैं आया था बारिश कराने के लिए। और बारिश में जब मैंने जब पूजा अर्चना करने के बाद में जब डांस करना शुरू किया, उसके बाद में मैंने ये थोड़ी डिसाइड किया था कि मैं एक घंटे बाद में रुक जाऊंगा, दो घंटे बाद में रुक जाऊंगा। मैंने ये डिसाइड किया था कि जब तक इस गांव में बारिश नहीं होगी तब तक मैं रुकने वाला नहीं हूँ। और चाहे मैं क्या बोलता हूँ, पाँच दिन बारिश नहीं आती ना तब भी मैं नहीं रुकने वाला था। चाहे मैं डांस करते करते मर क्यों नहीं जाता, पर मैंने जो प्रण लिया था ना उससे मैं रुकने वाला नहीं था। उसका सपना बड़ा था, उसका determination हायर लेवल का था, इसीलिए तो उसने ऐसा किया। तो अगर आपने भी ज़िंदगी में बहुत कुछ अच्छा करने की सोच रखी है तो मैं क्या बोलता हूँ, छोटे मोटे रुकावटें आती रहेगी, बोलने वाले लोग भी आते रहेंगे, किसी की नहीं सुननी है, घर वालों के साथ में कोऑपरेटिव रहना है और आपको कंटिन्यू पढ़ाई रखनी है। बिल्कुल भी डिमोरलाइज होने की ज़रूरत नहीं है, डीमोटिवेट होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और आगे ज़िंदगी को किस तरीके से प्रोसीड करना उसका प्लान बनाना है, आ, आगे लड़ाई की तैयारी करनी है। तो मैं लास्ट में आपको एक बात बोलता हूँ कि ज़िंदगी में गलतियां करो लेकिन गलतियों से सीखो। देखो, ज़िंदगी में गलती करना इंसान की क्या है, प्रकृति है। इंसान की प्रकृति क्या है, गलती करना। और गलती करने के बाद में सही रूप से उसको सुधार लेना, सही कर लेना मनुष्य की संस्कृति है। क्या है? गलती करना मनुष्य की संस्कृति है, सॉरी गलती करना मनुष्य की प्रकृति है और गलती को सुधार लेना मनुष्य की संस्कृति है। और अगर कोई इंसान जिंदगी में गलती करता रहता है और सीखता कुछ नहीं है और फिर गलती करता रहता है, तो गलती को बार बार दोहराना मनुष्य की सबसे बड़ी विकृति है। तो मैंने क्या बोला, गलती करना मनुष्य की नेचर है, प्रकृति है, गलती को सुधारना मनुष्य की संस्कृति है और गलती करते जाना, गलती करते जाना मनुष्य की सबसे बड़ी विकृति है। और आपको जिंदगी में क्या करना है, मजबूरी नहीं मजबूती, चिंता नहीं चिंतन, ऐसी बातें आपको दिमाग में रखनी है। और फेल होने जैसा बिल्कुल भी कुछ नहीं होता है। जिंदगी में क्या चीजें होती है, या तो इंसान जीतता है या तो इंसान सीखता है। All the best.